काफी लोगों को एक से जादा लोगों का टिकट बुग करने में काफी जादा समस्या आ रहे थी इसके उपर काफी लोगों ने कॉमेंट किया है कि हमें एक से दो लोगों का या फिर पूरे फैमली का टिकट बुगिंग करना है एक ही टिकेट में एक साथ सभी का टिकेट बुकिंग करना है जिससे सभी को एक ही जगह पर सीट मिले हो साथ ही साथ जो है ना एक ही टिकेट में सभी का नेम हो और सभी का एक साथ टिकेट बुक हो जाए ठीक है तो ये डिमांड आप लोंका इस वीडियो में पूरा हो पहले आप लोग को description मैंने एक link दिया है उस link पे आप जैसे click करेंगे तो confirm tkt का app जो है आपके समने आ जाएगा उसे आप लोग को download कर लेना है install करके आप लोग को open करना है उसे तो आप लोग के सामने कुछ इस परकार का interface आजाएगा सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे सबस तब कि आपका जो nearest या का है pass का जो railway station वहीं से आप चड़ेंगे तो उसी का name आप लोग को यहां पर डाल देना है ठीक है जैसे कि मैं अपना अगर nearest station डालू उसका name डालू तो यहां पर मैं आप लोग को लिख के बता देता हूं देखे यह है हमारा आ गया तो इसके उपर simply आपको click कर देंगे ठीक है तो यहां पर हम click कर दिए इसके just बात दोस्तों यहां पर आप लोग को दूसरा station का name डालने का option आ जाता है तो यहां पर आप क्लिक करेंगे और वो station डालेंगे जहां पर आप लोग को जाना है जैसे कि माल लिजए कि आप लोग को let's suppose कि आप आपको उसके nearest जो भी railway station होता है जहां भी आप जाते हैं उसका nearest जो railway station होता है जहां आप लोग को उतरना होता है वो यहां पर आ जाता है उसको आप लोग को बस simply select कर लेना है तो यहां पर हम बिलासपूर junction यहां पर हम टाइप कर लेंगे या फिर हमने यहां पर सर्च कर रह तो ठीक है यहां पर दो आ जाते हैं ठीक है यहां पर बिलासपूर जंक्शन ने हम उतरेंगे तो यहां पर हम सिंप्ली हम क्लिक कर देंगे देखे यहां पर हम लोगों ने क्या किया सबसे पहले तो जहांस हम चड़ने वाले हैं वो इस्टेस हमने चूज कर लिया जहां हम उत ट्राइवल करना चाहते हो आज रात की ट्रेंड है तो आप लोग जो है इसी डेट को सेलेक्ट करने देना अगर आप एक कल करना चाहते हो तो कल का डेट सेलेक्ट कर लेना अगर आप परसू करना चाहते हो तो परसू का सेलेक्ट कर लेना या फिर आप जो है नेक्स मन्त के कि यहां पे ट्रैवल करने वाले हैं यहां पर 6 June को हम इसे कर लिया है और यहां पे आपलोग अगर नीचे को एक केंसलेशन को लेकर यहां पे टिक लगवाए जाता है जो आप लोगो को नहीं लगाना है दोस्तों ठीक है बिलकूल भी यह टीक आप लोग को नहीं करना है ठीक है अधर वाइस आप लोग से एक्ष्टा चार्ज लिया जाएगा इसके बाद अंभी कापुर दूर्ग एक्सप्रेस दूसरा है चिर्मिरी बिलासपुर एक्सप्रेस आप लोग यहां परिएक सकते हो नेम यहां पर ट्रेन का नबर आप hero को देखने और कितने seats available है यहाँ यहाँ पर आप लोगो देखने को मिल जाएगा slipper में कितने हैं और इस पे आप यहाँ पे देख पार होगे, click to refresh का एक button है, इस पर आप जसे click करोगो तो यह refresh हो जायेगा ठीक है। लेकिन हम यहाँ पे जो है sleeper पे करके देखने वाले हैं। एहां पे देखे दोस्तोव स्लीपर, पे हम यह जो ट्रेन है, यहां पे सिपने नोंसकी देखने रहा है उसलीपर आप नो को थीग ड़ों Whoo फाल जो आपका इस्टेशन है जहां आप दरने वाले हो वो 6 बच के 35 मिनट में ठीक है और यह अला ट्रेंड का टाइम भी आप लोग देख सकते हो यहाँ पे आप लोग को ग्यारा बच के 45 में यह आप लोग को मिलेगा और साड़े चार बजे आपको यह छोड़ेगा ठीक है तो यह ट्रेंड का टाइमिंग आप देख सकते हो अभी यहाँ पे आप लोग देख सकते हो फॉस्सी उलव ट्रेंड में AGए और दूसर आप लोग क्लिक कर देगे इसपर हम siplik करेंगे जैसे यह आप यह hen पे क्लिक करेंगे ना दोस्तो आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार स मिलेगा यहाँ पर slipper है और third AC का है यहाँ पर आपनों को दिखाया जाता है अब भी जो है यह slipper पर selected है अवलेबल है 91 seats और इसके लिए आपनों को जो है यहाँ पर पे करना पड़ेगा 145 रुपीज 145 रुपए बुक करने के लिए आपनों को इसी पर क्लिक कर देना है यहाँ पर ठीक है तो यहाँ पर हम सिंप्ली क्लिक कर देंगे क्लिक करेंगे दोस्तों तो आप लोग को सामने जो है कुछ इसके पर का पेस देखना हो मिलेगा अगर आपका IRCTC अकाउंट पहले से लोगिन है तो यहाँ पर आप लोग रोग देखना हो मिलेगा यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मेरा वाला ठीक है अगर आप चेंज करना चाहते हो इसे तो इडिट के बटन पर क्लिक करके आप चेंज भी कर सकते हो यहाँ पर बॉर्डिंग इस्टेशन के नेम आप लोगो देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर ट्रेन आप लोगो अपनों को सेलेग्ट करना है यहाँ पर आप लोग जो भी आपका गण्डर है इसके बाद यहाँ पर हम succeeding योग 3 याटरी है होने हो लोग Cost alguns करने वाले हैं तो तीनों का एक साथ ही आपर बॉकिंग करने सो यहाँ पर हम चो कौन सा यहाँ पर बर्थ सेलेक्ट करना है जाजे कि लोवर बर्थ हो गया मिडिल हो गया अपर हो गया साइड लोवर और साइड अपर ठीक है तो यहाँ पर हम माल लिजे कि हम जो है तीन लोग सपर कर रहा है तो यहाँ पर लोवर बर्थ ले लेंगे फिर हम मिडिल उसके बाद अपर ले ल हाइस्टेक 1 लगा हुआ है इसके बाद आप लोगो सिंपली से सेव कर देना है ठीक है यहाँ पर सेव कर दिया हमने अब यहाँ पर मान लिजे कि आप लोगो जो है ना एक से ज्यादा बंदों को ट्रैवल करना है फिर आप क्या करोगे यहीं पर आके आप रुख जाते हो अगर बच्चा कोई भी ट्रैवल नहीं कर रहा है अगर बच्चा कोईㄹ ट्रैवल कर रहे है को यहाँ पर आप पर देख सकते हूं हków हैस्टेक 2 आ चुका है यहाँ पर जो दूसरा बंदा जो प्रेवल कर रहा है ना उसका नेम उसका जेंडर और उसका एज आपनों को यहाँ पर लिखना है ठीक है यहाँ पर हम उसका जेंडर सेलेक्ट कर लेते हैं उसका नेम हम लोग यहाँ पर लिख देते हैं इसके बाद यहाँ पर हम उसका एज लिख देते हैं और यहाँ पर जो से क्लिक करेंगे यहां पर हम क्लिक करेंगे इसके बाद यहां पर उसका जेंडर सिलेक्ट करेंगे तो फिर से हम जो भी आपका जेंडर है जो भी थार्ड या थार्ड परसिन का जो जेंडर है वह आप लोगों का नेम यहां पर डालना है उसका ऐस डालना है और यहां से पर आपको टिक कर देना है इसके बाद यहां पर आप लोग यहां पर नीचे आना है तो आप लोग यहां पर कोंटाक्ट इंफोर्मेशन देना है इसमें आप लोग जो है तीनों बंदों में से किसी एक का एक कॉंटाक्ट नमबर आप लोग देना है यहां पर और यहां पर इमेल आईडी पर ही आपनों को जो यह e-ticket होता है यह सेंड किया दाता है ठीक है जिसे आप लोग कर देना है आप लोग को इसे अंटिक कर देना है यहाँ पे देखे हमने अंटिक कर दिया अब प्रोसीड पेमेंट के बटन पर हम सिप्ली क्लिक कर देंगे इसके बाद आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा देखे यहाँ पे आप लोग का एक तो तीनों बंदों का जो है न अलग अलग टिकेट का जो चार्ज है वह यहां पर आड किया गया है देखिए हम आपनों को दिखा देता हो इस पर आप ख्लिक करेंगे तो यहां पर जो टिकेट फेर है जो टिकट का किराया है वो आपनों को लग रहा है 435 रुपए convenience फी यहाँ पे 17.7 यहाँ पे लिया चार रहा है और agent service चार्ज जो है आपनों से 20 रुपए लिया जा रहा है 19.99 रुपीज यहाँ पे लिया चार रहा है और total जो है न ग्रांट total 473 रुपए आपनों को यहाँ पे करना होगा ठीक है और यहाँ पे आपनों को यह पे करना है पे करने के लिए आपनों को यहाँ पे phone पे Google पे और other UPI और नीचे यहाँ पे आपनों को Amazon पे और Paytm को option मिल जाता है ठीक है इसके लिए बाद दूस्तों यहाँ पे आप लोगो जो है न एक टिक लगाने को option मिल रहा है यहाँ पे देखे इस पर टिक नहीं करना है अगर आपको लगता है कि आप जो है इस ticket को cancel नहीं करोगे आपको जाना ही है उस date को अगर आप 100% confirm हो तो आप इस पर टिक नहीं करोगे लेकिन अगर आपको लगता है कि यार नहीं मैं जो है इस ticket को cancel कर सकता हूँ तो आप लोगो इस पर tick कर देना है क्योंकि यहाँ पे कहा गया है get full refund on your ticket cancellation अगर आप ticket को cancel कर देते हो तो आपको जो है full refund मिलेगा यह जो amount है जो आप पे करोगे यह full refund आपको कर दिया जाएगा इ आप लोग का amount यहाँ पे चिंज हो जाएगा देखो यहाँ पे amount जो है चिंज हो चुका है यहाँ पे अलग से आप लोग को zero cancellation जो charges है यह आप लोग को 1.500 रुपे देना पड़ रहा है मतलब पर परसन आप लोग को 50 रुपीज जाओ है यहाँ पे पे करना पड़ेगा ठीक phone page है Google page है जिसके तुरू भी आप payment करना चाहते हो डिरेक्ट आप लोग को यहाँ पे payment कर देना है हमने यहाँ पे phone page क्लिक किया है देखे यह redirect हो रहा है phone page यहाँ पे आप लोग के सामने आप देख पा रहे होंगे कि confirm TKT online solution private limited यहाँ लोग यहाँ पे देख सकते हो 473 हो जाएगा फिर से confirm TKT के application में और यहाँ पे आप देख सकते हो payment successful please wait करने के लिए कहा जार है अब जैसे आप वेट करेंगे थोड़े देर तो आप लोग को यहाँ पे आपका IRCTC का password डालने का option आ जाएगा यहाँ पे आप अपना password डालेंगे अगर आप भोल गए है IRCTC ID क पासवर्ड तो आप जो है forget password का भी इस्तमाल कर सकते हैं यहाँ पे नीचे जो capture दिये गया है इसे आप capture वाले box में इंटर करेंगे इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग को submit के बटन पे क्लिक कर देना है सारे detail भर लेने के बाद password और capture भर लेने के बाद आप भर लें पासवर्ड वेरिफाई हो जाएगा यहाँ पे जो आपका ticket ही confirm हो जाएगा payment तो आपने already कर दिया है इस प्रगार से आप लोग को ticket है वो confirm हो जाएगा यह बहुत ही आसान तरीका है confirm ticket ही application से आप इस तरीके से अपना जो एक seat है train की वो book कर सकते हो आप दोस्तों आप देख स सकते हो इस पेस में आप लोगों को booked देखने को मिल रहा है सब से उपर में download ticket को option आ चुका है आप इस पर click करके अपना ticket भी download कर सकते हो ticket download होने के बाद आप लोगों को चीज़ पर आगया होगा कैसे आप लोगों को 2-3 लोगों का ticket अराम से book करना है online ही मिलते हैं दोस्तों नेक्स वीडियो में इस पकार का वीडियो बाने के लिए आपनों को सब्सक्राइब जरू से करना है